नवरात्रि का आज आठवां दिन है, अष्टमी का दिन है। माँ दुर्गा की उपासना सबसे बड़ा दिन माना जाता है और आज के दिन शक्ति रूपेण संस्थिता में हम आप ऐसी शख्सियत से मिलाएंगे कि जिन्हें अर्धनारीश्वर का जो है अ, सम्मान प्राप्त है। अर्धनारीश्वर कहें तो किन्नर समाज, जी हाँ, किन्नर समाज जिसे सबसे ज़्यादा उपेक्षित माना जाता है, लेकिन हमारे इस एपिसोड में किन्नर समाज से कंचन सेन्द्रे जी को हम शामिल करने जा रहे हैं। कंचन अपने आप में किन्नर समाज की एक अलग पहचान है। कंचन ने न सिर्फ अपनी अच्छी पढ़ाई की बदौलत समाज में एक पहचान बनाई, बल्कि समाज सेवा के क्षेत्र में कंचन का नाम काफ़ी जाना पहचाना है। BHILAI में रह के कंचन ने अ, सोशल वर्क में एमए भी किया है और उनकी जो है लगातार वो किन्नर समाज को नई दिशा देने के लिए काम कर रही है। कहा जाता है कि श्री राम जी जब अयोध्या छोड़कर वन की ओर प्रस्थान कर रहे थे और उस वक्त सरयू नदी के किनारे पूरे अयोध्यावासी उन्हें छोड़ने को आए और राम जी के साथ जाने की जिद करने लगे और राम जी ने उस समय ये कहा था कि सभी स्त्री पुरुष अपने अपने घरों को लौट जाएं, लेकिन किन्नर समाज ऐसा था कि जिनको राम जी ने कुछ नहीं कहा और वो उनकी इंतज़ार करते करते चौदह साल तक नदी के किनारे बैठे रहे। और जब राम जी वन से लौट कर कर आए तो उन्होंने देखा कि वनवास से लौटने के बाद में किन्नर समाज उनके इंतज़ार करते वहीं चौदह साल तक वहीं पे इंतज़ार कर रहा है। और उस वक्त राम जी ने ऐसा आशीर्वाद दिया था कि आपके मुंह से जो भी आशीर्वाद निकलेगा वो फलीभूत होगा। और यही वजह है कि आज जो है किन्नरों की दुआ लेने के लिए लोग तरसते हैं। और ये हम बात केवल बातों में नहीं, लेकिन हम कंचन जानना चाहेंगे कि किन्नर समाज का जो है क्या किस तरीके से महत्व है और समाज को जो है मुख्य धारा से जोड़ने के लिए किस तरीके के और हमको प्रयास करने होंगे। कंचन, आपका स्वागत है हमारे चैनल में।
नमस्कार।
कंचन, सबसे पहले तो आपको मैं जानना चाहूँगी कि किन्नर समाज बहुत ज़्यादा लोग उसको अच्छी नज़रों से नहीं देखते हैं। कई बार ऐसा होता है कि लोग धुतकार भी देते हैं, कई लोग इज्जत भी करते हैं, लेकिन एक किन्नर के मन की व्यथा क्या होती है? आप चूँकि इस समाज को लीड भी करती हैं कई जगहों पर, तो कैसा महसूस होता है? और मैं उससे पहले आपसे ये जानना चाहूँगी कि आपका बचपन कैसे बीता और आप जब है अपने परिवार को छोड़ करके किस तरीके से बाहर आना हुआ, आपकी पढ़ाई लिखाई कैसे हुई?
अ, मैं Raipur chhattisgarh की निवासी हूँ और मैंने अ, बचपन में तेरह चौदह साल की उम्र पे ही मैंने अपना घर को छोड़ दिया था और मेरी पढ़ाई मैं अपने घर से अलग रह के किया मैंने। और मेरी जो भी पढ़ाई हुई वो Raipur पे हुई, जो मैंने स्कूल और कॉलेज किया। मास्टर डिग्री भी मैंने वहीं से किया हुआ था। और अ, जो आपने कहा कि अ, समाज का जो नज़रिया, ये तो सच है कि समाज का नज़रिया हमारे प्रति कुछ लोगों के प्रति बहुत पॉजिटिव है और कुछ बहुत नकारात्मक भी है। आज लोगों को यही लगता है कि ट्रांसजेंडर कम्युनिटी सिर्फ और सिर्फ भिक्षावृत्ति, सेक्स वर्क ही कर सकता है। और मुझे शुरुआत से ही ये एक मेरा सपना था कि मैं अपने समाज के लिए कुछ अलग सा करके दिखाऊं और समाज के नज़रों में अपने समुदाय को एक उचित स्थान प्राप्त हो, उसके लिए मैंने पहल किया। और मैंने सोशल वर्क में जाने का सोचा और मैंने शुरुआत में 2013-14 पे मैंने एक एनजीओ था, उस एनजीओ पे मैंने काम किया जिसमें एचआईवी अवेयरनेस के लिए काम होता था। और मेरा जो शुरुआती दौर वहीं से चालू हुआ कि मैंने एनजीओ सेक्टर पे काम किया एचआईवी अवेयरनेस के लिए। साथ ही साथ पे फिर मुझे लगा कि हमारे खुद की पहचान और समाज और शासन प्रशासन में हमें भी एक उचित स्थान प्राप्त हो, उसके लिए मैंने शासन प्रशासन से एडवोकेसी करने का काम किया।
आप समाज सेवा में जुड़ी हुई हैं और किन्नर समाज के लिए शिक्षा कितना महत्व रखती है?
किन्नर समाज के लिए शिक्षा का तो बहुत ही बड़ा महत्व है, क्योंकि हम देखते हैं कि समाज की नज़रों में आज भी हम कहीं ना कहीं एक अलग से ही जाने जाते हैं। और मैं शासन से भी और अपने समाज से भी मैं यही कहना चाहती हूँ कि हमारे लिए शिक्षा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज हम आपके साथ बैठ के बात कर रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं एक शिक्षा का ही अभाव है, शिक्षा का ही ताकत है। तो मैं अपने समाज के लोगों से यही कहूँगी कि वो अपना जो एजुकेशन है वो पूरा करें। शुरुआती दौर पे स्कूली शिक्षा, कॉलेज की जो शिक्षा है वो काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, जैसे कि मुझे भी काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। स्कूल लाइफ में मुझे बहुत से गंदे गंदे नामों से मुझे संबोधित किया जाता था, जो समाज के लिए एक गाली था वो हमारा नाम बन बन चुका था। तो कई लोग जो है वो हार मान जाते हैं, लेकिन आज लोगों का भी नज़रिया चेंज होते जा रहा है। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से अपने समाज के लोगों से यही कहूँगी कि वो अपना शिक्षा जो है वो पूरा करें, क्योंकि शिक्षा के पूरा होने पर ही हम शासन प्रशासन से अपने अधिकारों के लिए बात कर सकते हैं।
क्योंकि आपने शिक्षा से सम्मान को जोड़ा। आज सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद में बहुत सारे राज्यों में किन्नर समाज को अलग से आरक्षण भी मिल रहा है, जॉब में मिल रहा है, हर जगह मिल रहा है। छत्तीसगढ़ में क्या सुविधाएं मिल रही हैं आप लोगों को?
देखिए, छत्तीसगढ़ पहला प्रदेश है 2014 पे जो नालसा का जजमेंट आया, माननीय जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था, उसके बाद यह छत्तीसगढ़ पहला राज्य था जो तृतीय लिंग कल्याण बोर्ड का गठन किया गया। और तृतीय लिंग कल्याण बोर्ड का गठन होने के बाद में इसमें तृतीय लिंग समुदाय के तीन सदस्यों को प्लानिंग कमीशन का सदस्य बनाया गया था, जिसमें से मैं भी एक हूँ। और उसी आदेश के अनुरूप शासन ने दो परसेंट रिजर्वेशन सभी जॉब और योजनाओं पे भी रखा, लेकिन ज़मीनी हकीकत कुछ और ही है। आज भी तृतीय लिंग समुदाय जो है वो अपने मूलभूत सुविधाओं से अपने आप को वंचित महसूस कर रहा है। आज ना तो इस समुदाय के लोगों को शिक्षा प्राप्त हो पाती है, ना ही स्वास्थ्य की सुविधाएं प्राप्त हो पाती है और ना ही कोई जॉब। आज सरकार भले ही बड़े-बड़े वादे कर रही है, लेकिन ज़मीनी हकीकत आप देखेंगे कि आपको किन्नर जो समाज है वो ट्रेन पे बहुत आसानी से दिख जाएगा, आपको हाईवे में जो ट्रांसजेंडर समुदाय है वो आसानी से दिख जाएंगे। तो सरकार का कहने और करने में बहुत ही फ़र्क है। हाँ, कुछ बीस तृतीय लिंग समुदाय के सदस्य हैं जिनको छत्तीसगढ़ पुलिस में भर्ती मिली ही है और मैं पुलिस विभाग का धन्यवाद देना चाहती हूँ कि उन्होंने हमारी समस्याओं को समझते हुए हमें एक मौका दिया है। उसी तरीके से मैं बाकी विभाग से भी निवेदन करना चाहूँगी कि वो भी सामने आए और इस समुदाय को रोजगार से जोड़ें।
रोजगार की आपने बात कही तो जैसे अभी स्व सहायता समूह बन रहे हैं महिलाओं के, तो क्या किन्नरों के ऐसे समूह बना करके कुछ उनको रोजगार से जोड़ा जा सकता है?
बिल्कुल जोड़ा जा सकता है। सरकार को स्व सहायता समूह बनाना चाहिए और उन उसके अलावा नगरीय प्रशासन विभाग जो स्किल डेवलपमेंट की ट्रेनिंग करवाते हैं, चाहे वो ब्यूटी पार्लर का हो, सिलाई कढ़ाई का हो, उसमें भी तृतीय लिंग समुदाय की अगर रुचि है तो उसमें उनकी भागीदारी होनी चाहिए और सरकार को कहीं ना कहीं उनको आगे बढ़ाने के लिए पहल करना चाहिए। उसके अलावा और भी बहुत सारे स्कीम्स हैं, जैसा महिला बाल विकास विभाग में है, या फिर अगर किसी को कुकिंग का शौक़ है, किसी को डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, तो उसमें भी जिला प्रशासन को अपनी भागीदारी देनी चाहिए, अपना सपोर्ट करना चाहिए। आज हम देखते हैं कि बहुत से ट्रांसजेंडर समुदाय हैं जो शासन के साथ जुड़ के काम करना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं शासन की अनदेखी के कारण यह समुदाय जो है फिर से उसी पुराने अपने रीति रिवाज पे लौट रहा है।
पुराने रीति रिवाज की बात कही आपने कि अभी बीच में कुछ शिकायतें भी आती है कि किन्नरों का वेश धर करके कुछ नकली किन्नर्स भी आते हैं, क्योंकि एक तरीके से किन्नर समाज का जो है जीवन उसी से ही चलता है। आप बधाई देने जाते हैं, आप लोगों के खुशी के कार्यक्रम में शामिल होते हैं, तो आप लोगों को लोग खुशी से देते हैं, लेकिन लोग जो कुछ लोग ऐसे जो बेरोजगारी के चलते नकली किन्नर बन के काम कर रहे हैं और वो उनके ऐसे व्यवहार है कि जो किन्नर समाज की इमेज को ख़राब कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों की जो पहचान के लिए आप लोग क्या प्रयास करना चाहेंगे?
ऐसे लोगों की पहचान के लिए जिला प्रशासन समाज कल्याण विभाग के द्वारा जो है तृतीय लिंग कल्याण तृतीय लिंग कल्याण बोर्ड के द्वारा जो है तृतीय लिंग कार्ड जो परिचय पत्र जिसे हम कहते हैं वो बनाया गया है। आप उस परिचय पत्र से भी असली और नकली का भेद कर सकते हैं, क्योंकि अभी जनरली आप छत्तीसगढ़ पे देखेंगे कि कुछ महिलाएं हैं, कुछ लड़के हैं जो किन्नरों का भेष रख के लोगों के घरों पे जाके वो बदमाशी करते हैं और पैसे लेके आते हैं और उन्हीं के द्वारा ही बहुत से छोटे-छोटे अपराध भी किए जाते हैं, जिससे कि ये जो समाज है अपने आप में ही बहुत दुखी है। और कई बार हमने इसकी शिकायत जो है पुलिस विभाग और जिला प्रशासन से भी की हुई है कि इस पे वो रोक लगाएं।
जी हाँ, रोक लगाने की आपने बात कही और अभी जो त्यौहार का टाइम चल रहा है तो लगभग ऐसी चीज़ें और भी लगातार सामने आएंगी, तो क्या हम मांग सकते हैं कि जैसे कोई हमारे घर आया और हमने कहा कि आप अपना कार्ड दिखाओ, क्या ये हम बोल सकते हैं? क्योंकि आप लोग जो ऑथराइज हो तो कार्ड सबके पास होगा ही होगा।
बिल्कुल, जिला प्रशासन के द्वारा जो है तृतीय लिंग कार्ड वो बनाया गया है और जो लोग बधाई बधाइयों पे जाते हैं, लोगों की खुशियों पे नेंग मांगने के लिए जाते हैं, वो काफ़ी सालों से वहाँ पे जाते हैं, तो पब्लिक का बहुत ज़्यादा एक दूसरे से पहचान भी बना हुआ है। तो इस पे असली और नकली का उसमें भी पता चल जाता है। अगर कोई नया व्यक्ति आपके क्षेत्र पे, आपके घरों पे, आपके दुकानों पे आता है तो आप जो पुराने जो किन्नर हैं आप उनसे संपर्क कर सकते हैं, वो आपको बता देंगे कि वो उनके समूह से हैं कि नहीं हैं।
आ, किन्नरों की दुआओं की हम बात करें, दुआएं बहुत लगती हैं, बददुआएं भी लगती हैं। जब लोगों को दुआ लेने की बात आती है तब तो आपके सामने बहुत अच्छे से आते हैं, लेकिन जब आप उनके करीब जाते हैं तो लोग दूरियां बनाना शुरू कर दें। तो तो ये जो चीज़ है आ, किस तरीके से हम इसको ख़त्म कर सकते हैं?
देखिए, आपका जो है, आप जो कह रहे हैं वो एकदम सही कह रहे हैं कि लोगों को जो है यही लगता है कि किन्नरों का जो दुआ और बद्दुआ लगता है, और ये सही बात है क्योंकि किन्नर समाज बचपन से ही काफ़ी अपने आप को उपेक्षित महसूस करता है, बहुत दुखी महसूस करता है और वो एकल जीवन जीता है। तो इसलिए और कलयुग में जो है भगवान श्री राम जी का ये आशीर्वाद था कि कलयुग में किन्नरों का राज होगा, किन्नरों की जो बोला हुआ शब्द है वो एक ब्रह्मास्त्र का काम करेगा। तो इसलिए जो लोग हैं वो किन्नरों की दुआएं लेते हैं। लेकिन जब इक्वालिटी की बात आती है, समानता की बात आती है, तो कहीं ना कहीं समाज जो है इस समुदाय को अपने से पीछे रखता है। आप देखते हैं कि बहुत से ऐसे ट्रांसजेंडर कम्युनिटी हैं वो अपने पहचान की लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन प्ले आ, एक सम्मान नहीं होने के कारण और एक स्पेस नहीं होने के कारण ये समुदाय जो है फिर अपने पुराने उसमें चले जाता है, रीति रिवाज में चले जाता है।
पुराने उसमें
तो आज चाहे सोशल वर्कर के तौर पे हो, चाहे वो डॉक्टर के तौर पे हो, शिक्षक के तौर पे हो, एडवोकेट के तौर पे हो, पुलिस के तौर पे हो, ट्रांसजेंडर जो है अपनी उपलब्धि दिखा रहे हैं, अपनी उपस्थिति दिखा रहे हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगी कि जो आप दुआएं लेने हमारे पास आते हैं तो आप हमारी भी प्रॉब्लम को समझें, हमारे भी दुख को समझें। आज हम भी चाहते हैं कि हम आपके साथ रहना, जैसे एक सामान्य स्त्री और पुरुष का सम्मान होता है, उसी तरीके से एक किन्नर समाज का भी सम्मान होना चाहिए।
जी हाँ, बिल्कुल सही कहा कंचन ने कि इनके भी मन की एक भावना होती है कि हम सामान्य लोगों की तरह वो भी हमारे बीच में उठे बैठे, उनका भी फ्रेंड सर्कल हमारे जैसा हो। जिस तरीके से हम स्वच्छंद अपनी ज़िंदगी जीते हैं, अपने लोगों के बीच में हंसते बोलते हैं, उनको भी लगता है कि वो भी हमारे बीच में शामिल हो और हम भी उन्हें उतना मान सम्मान दें। बीच में अभी एक जेंडर चेंज करने की भी एक स्कीम आई थी, कंचन ने भी उसमें जो है हिस्सा लिया था और छत्तीसगढ़ की पहली ट्रांसजेंडर है जिन्होंने जो जेंडर चेंज करने के ऑपरेशन भी इनके सक्सेस हुए हैं, तो उसके बारे में कुछ जानकारी देना दीजिए आप, किस तरीके से ये योजना आई है?
देखिए, हमने लगातार 2014 से प्रयास कर रहे थे कि अ, हमारा सेक्स रिसाइनमेंट जो सर्जरी है, एसआरएस जिसे हम कहते हैं, वो प्राइवेट सेक्टर पे हो। छत्तीसगढ़ सरकार जो है वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में किया, लेकिन कहीं ना कहीं वो सक्सेस नहीं हुआ और हमारा लगातार मांग था कि हमें प्राइवेट सेक्टर पे हमारा एसआरएस किया जाए। सरकार ने हमारी बातों को नहीं माना और हमने प्राइवेट सेक्टर पे जाके, मैं छत्तीसगढ़ से पहले ऐसी ट्रांसजेंडर हूँ जिन्होंने दिल्ली पे जाके अपना सेक्स रिसाइनमेंट सर्जरी कराया और मैं आज काफ़ी फिट हूँ और अपने आप को बहुत सुरक्षित मान रही हूँ।
जी हाँ, बात जेंडर की नहीं, बात यहाँ पर भावनाओं की है, सम्मान की है। व्यक्ति चाहे कोई भी हो, महिला, पुरुष या किन्नर समाज, सबको सम्मान चाहिए और वो बराबरी का अधिकार चाहिए जो हमें एक हमारे जो भारत देश ने सबको वो अधिकार संविधान के तहत प्राप्त किया है। शक्ति स्वरूपा में आप सिर्फ ये हम नहीं बताते कि सिर्फ महिलाएं ही शक्ति की प्रतिनिधित्व करती, लेकिन एक जो हमारे साथ अर्धनारीश्वर के रूप में किन्नर समाज हमारे साथ जुड़ता है। कंचन जैसी कितनी ऐसी बहनें हैं, कितने ऐसे भाई हैं जो अपना आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। और हमारी एक आपसे एक अपील है कि हम कम से कम इनके साथ इनको हम इतना सहयोग करें, इनको हम इतना मोटिवेट करें कि ये अपने आप को अकेला ना समझें और अगर इनमें इतनी काबिलियत है कि इनकी काबिलियत को पहचान करके हम इन्हें आगे बढ़ने में सहयोग करें। नवरात्रि के इस एपिसोड में इतना ही। गौकर्ण निषाद के साथ KomalDhanesar को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।